इस वीडियो में हम देखेंगे कि embryo transfer में क्या होता है, embryo transfer किसे कहते हैं। जब आप आईवीएफ कराते हैं तो आपको इंजेक्शंस 10 या 11 दिन लेने के बाद आपके एग्स को ओवरीज से निकाला जाता है एग पिकअप या एग रिट्रीवल प्रोसीजर के ज़रिए। इस दिन इन एग्स को स्पर्म्स के साथ फर्टिलाइज़ किया जाता है और इसके आगे की ग्रोथ एम्ब्रियोज़ की इंक्यूबेटर में होती है। embryo transfer दूसरे, तीसरे या पांचवें दिन पे किया जा सकता है। बेहतर होता है इसे पांचवें दिन पे करना, मतलब ब्लास्टोसिस्ट स्टेज पे, एग रिट्रीवल के पाँच दिन बाद। embryo transfer का प्रोसीजर बहुत साधारण और सिंपल होता है। ये कम्प्लीटली पेनलेस होता है, इसमें दर्द बिल्कुल भी नहीं होता। जब आप अपनी सोनोग्राफीज करवाते हैं फॉलिकुलर मॉनिटरिंग के लिए, जो ट्रांसवजाइनल या इंटरनल सोनोग्राफी होती है, उसमें जितना महसूस होता है लगभग उतना ही आपको embryo transfer के दौरान महसूस होगा। इसलिए इसमें कोई घबराने या डरने की बात नहीं है, इसमें एनेस्थीसिया की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपको हम फुल ब्लैडर पे बुलाते हैं, मतलब आपको पानी पीकर आना है, क्योंकि ये अल्ट्रासाउंड के अंडर किया जाता है। ये अल्ट्रासाउंड प्रोब पेट के ऊपर से रखा जाता है, जिससे कि हमें यूट्रस क्लियरली दिखाई दे। यूट्रस को देखने के बाद हम एक पतले से कैथेटर में आपके एम्ब्रियोज़ लेते हैं। कैथेटर इस तरह से दिखता है। देखिए ये कितनी पतली सी और सॉफ्ट सी चीज़ है। जब इसे यूट्रस के अंदर डाला जाता है तो ये महसूस नहीं होती है, आपको पता भी नहीं चलता। किसी किसी को थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट फील होता है क्योंकि ब्लैडर फुल रख के करना पड़ता है, पेशाब रोक के करना पड़ता है। लेकिन जैसे ही प्रोसीजर हो जाता है आपको वॉशरूम भेज दिया जाता है और आप ब्लैडर एम्प्टी कर सकते हैं। तो ये केवल दो या तीन मिनट का प्रोसीजर है जिसके लिए आपको अपना ब्लैडर फुल रोक के रखना पड़ता है। आपको लिटाने के बाद और आपके यूट्रस को अल्ट्रासाउंड पे देखने के बाद इस कैथेटर में आपके एम्ब्रियोज लाए जाते हैं और इसे यूट्रस के अंदर डालने के बाद इस सिरिंज के ज़रिए ये एम्ब्रियोज यूट्रस के अंदर पुश कर दिए जाते हैं। उसके बाद ये कैथेटर निकाल दिया जाता है। टोटल कुछ दो या तीन मिनट का ही प्रोसीजर है सिर्फ। किसी किसी को थोड़ा सा क्रैम्प फील हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर पेशेंट्स को कुछ भी नहीं महसूस होता। इसके बाद आप तुरंत वॉशरूम जाके यूरिन पास कर सकते हैं। embryo transfer होने के बाद आपको बेड रेस्ट या किसी तरह के रिस्ट्रिक्शन की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल एक्टिविटीज़ कंटिन्यू रख सकते हैं। इनफैक्ट बेड रेस्ट लेने से, कंप्लीट बेड रेस्ट लेने से प्रेगनेंसी रुकने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो अपने आप को नॉर्मल रखिए, आपका डाइट भी नॉर्मल रहे, आपकी एक्टिविटी लेवल्स भी नॉर्मल रहे और इससे आपके प्रेगनेंसी रुकने के चांसेस बेस्ट होते हैं।
embryo transfer होने के बाद अगले नौ या दस दिन के लिए आप कुछ मेडिसिन कंटिन्यू रखेंगे, जिसके बाद सीरम बीटा एचसीजी इस नाम के ब्लड टेस्ट से पता चलता है कि प्रेगनेंसी पॉजिटिव है या नहीं। ये एम्ब्रियोज जब यूट्रस में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, उसके बाद अगले दो या तीन दिन में ये यूट्रस की लाइनिंग अर्थात एंडोमेट्रियम में स्टिक होते हैं, इम्प्लांट होते हैं और उसके बाद वो आगे की प्रेगनेंसी ग्रो होती है। इस दौरान आज जैसे मैंने बताया, आपको नॉर्मल एक्टिविटी लेवल मेंटेन करना है। अगर आप पहले से कुछ वॉक या एक्सरसाइज ले रहे हैं तो वो भी कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शंस की ज़रूरत नहीं है। ट्रैवल करने से ये एम्ब्रियोज़ अपनी जगह से हिल नहीं जाएंगे तो ट्रैवल भी कर सकते हैं। इसके बाद सिर्फ कुछ रिस्ट्रिक्शंस इतने होते हैं कि चाय कॉफ़ी दिन में दो या तीन कप से ज़्यादा ना पिएं, स्मोकिंग और ड्रिंकिंग अलाउड नहीं होती है embryo transfer के बाद। अदर देन दैट बाकी सब डाइटरी रिस्ट्रिक्शंस नहीं हैं और एक्टिविटी रिस्ट्रिक्शंस नहीं हैं, सिंपल process है।